Hello friends, welcome to Anam Sewing Boutique. Friends, आज इस वीडियो में हम स्लीव का एक नया डिज़ाइन सीखने वाले हैं जो कि बहुत जल्दी और बहुत ही इजी तरीके से बन जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। चलिए अब शुरू करते हैं वीडियो। ये मैंने स्लीव की कटिंग कर ली है सिंपल इस तरह। इसकी लेंथ का ध्यान रखेंगे सबसे पहले, क्योंकि जब हम डिज़ाइन तैयार करेंगे तो लेंथ इसकी कम हो जाएगी। अभी इसकी लेंथ 14 है, तैयार होने के बाद ये कम हो जाएगी। इसको ऐसे डबल करके ही यहाँ पहले सेंटर मार्क कर लेंगे, इधर भी। अब इसको पूरा ओपन करके इन दोनों मार्क को आपस में मिला देंगे। मार्किंग करेंगे यहाँ पर बिल्कुल सीधी लाइन। ये मार्किंग हो गई है, लाइन ड्रॉ हो गई है। ये बिल्कुल सेंटर में है स्लीव के। ये वाला जो स्लीव का साइड होगा जिधर हमने ये मार्किंग की है, ये रॉन्ग साइड होगा स्लीव का। इस पर हमें काम करना है। अब तो हमें इसमें डिज़ाइन देने के लिए इलास्टिक का यूज़ करना है। हम इलास्टिक लेंगे और इसको यहाँ पे जॉइंट करेंगे। वो जॉइंट कैसे करना है वो मैं आपको बता रही हूँ। जो हमने मार्क किया है ये, इसी के ऊपर हम इस इलास्टिक को रखेंगे और यहाँ से सिलाई करना शुरू करेंगे। पहले सिलाई को थोड़ा मजबूत कर लेंगे, 2-3 बार सिलाई करके। ये सिलाई यहाँ से मजबूत कर लिया। अब हमें इस इलास्टिक को खींचना है। खींच करके और जो हमने ये मार्किंग की थी बिल्कुल सेंटर में, इसी के ऊपर इलास्टिक को रखना है और इस तरह से खींचना है। और खींचने के बाद अब हमें सिलाई करनी है इस पर। इस इलास्टिक को हमें खींच कर ही रखना है इस तरह, यहाँ तक जहाँ तक हमने मार्क किया है इसी तरह खींचकर इलास्टिक को और सिलाई करनी है। ये हमने खींचकर इलास्टिक को इसमें जॉइंट किया है, सिलाई की है, तो ये इलास्टिक बच गई है। यहाँ तक हम पूरा कर लेते हैं और अब इस एक्स्ट्रा को हम कट कर देंगे।
ये इलास्टिक जॉइंट हो गई है, सिलाई हो गई है। अब ये स्लीव का सबसे नीचे वाला साइड है जो कि मोहरी होती है, तो अब हमें इसको मोहरी को फोल्ड करना है, थोड़ा सा अंदर की तरफ इस तरह करके और फिर इस तरह फोल्ड करके सिलाई कर दी है। यहाँ से हमें इसको इस तरह खींच के सीधा करना है, उसके बाद इस तरह अंदर की तरफ फोल्ड करके ऐसे, और इस मोहरी को इस तरह हमें सिलाई करनी है यहाँ पे इस तरह खींच के। ये हम पहले भी कर सकते थे, इलास्टिक जॉइंट करने से पहले ये मोड़ सकते थे, लेकिन उसमें फिर अगर हम इसको पहले मोड़ लेते तो ये इलास्टिक ऊपर आ जाती, तो ऊपर आने के बाद फिर ये अच्छी नहीं लगती, इसलिए अब हम इसको इलास्टिक पहले जॉइंट करके और तब इसको फोल्ड कर रहे हैं, तो ये इलास्टिक अंदर दब जाएगी और ऊपर से इसकी सिलाई फिर बिल्कुल प्लेन दिखेगी, तो इसलिए ये बाद में करना है। ये इस तरह हमने मोहरी की सिलाई कर दी है। अब हमें यहाँ पे ये इस तरह तो पूरी लेंथ थी इसकी, लेकिन इलास्टिक के बाद ये इसकी लंबाई कम हो गई है स्लीव की। अब हमें यहाँ इस जगह जहाँ हमने ये इलास्टिक जॉइंट किया है, इस जगह राइट साइड पे यानी कि स्लीव के सीधी तरफ हमें हाथ से थोड़ा सा वर्क करना है। ये कुछ मोती लिए हैं मैंने और ये सुई की हेल्प से हमें यहाँ लगाने हैं इस पर, जहाँ ये बीच में चुन्नटें आ रही हैं इनके ऊपर हमें ये सुई धागे से लगाने हैं। सुई को यहाँ से नीचे की साइड से ऊपर निकालते हुए कई सारे हम ले सकते हैं या फिर एक एक करके भी लगा सकते हैं। ये कई सारे मोती धागे में पिरोकर और इनको इस तरह नीचे निकाल के ये इस तरह डिज़ाइन पूरा हुआ है। ये हमने सब जगह ये मोती लगा दिए हैं।
अब ये स्लीव इस तरह दिख रही है क्योंकि अभी ये कुर्ती में जॉइंट नहीं है। जॉइंट होने के बाद ये इसका लुक अलग आएगा। ये इस तरह दिख रहा है अब डिज़ाइन स्लीव का। ये पहनने के बाद यहाँ से इन चुन्नटें रहेंगी ये, और ये फूला फूला ही दिखाई देगा। कुर्ती में जॉइंट होने के बाद ये इस तरह दिखाई देगी। ये वाला जो हमारा डिज़ाइन है ये साइड में आएगा बाजू में। तो ये डिज़ाइन हमारा तैयार हो गया है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट कीजिए, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। वीडियो देखने के लिए thanks.